बच्चों को समझाने के लिए, बताने के लिए, दिखाने के लिए, हमें एक दो बार उसके पास में बेट करना पड़ती हो कभी कभी करना पड़ती हो ये जो गर्व में जो ग्यान आता है ना बच्चों को ये गर्वती नारी जो इस्मर्ण करती है साधना करती है उससे प्राप्त हो परिलात की कत्था देख लीजिए गर्व का ग्यान प्रथम ग्याद अब आज के जमाने में तो डॉक्टर कह देते हैं बेड ड्रेस तो उलाद भी ऐसी पेदा हुई 24 घंटा नाटक करें गोदी में रे तो चुपरे नीचे सुलादों तो पेंपे करें ऐसी उलाद पें जैसे नाटक बहू बच्चों को जन्म देने के समय पर करती है तो बेसे ही नाटक उसकी उलाद उस बहू के सामने करती है तुमने मेरे को कुछ भा नहीं दिया मैं कुछ नहीं खाऊंगी भूकी रेगी बजार से मंगा कर खाएगी तो उलाद भी ऐसी पेदा हुई घर का भाई नहीं उलाद का मीन मीन खिला दो समाज भाई वो अगुछ अपंडी जी से पूच ले गुरुजी यह कुछ खाते ही निचिडचिड़ा हो गया तो गुरुजी इत्ता पूच ले जब यह पेदा हुआ था तू कैसी थी तेरा बता नो महिना जब यह गर्व में रहा तो तू चिडच तो नहीं करी भोजन भाया की नहीं भाया घर का तो खाती नहीं थी पती से कह दे थी मेरे को कुछ अच्छा खाने का मन कर रहा भूभी विचारा जेब में भर के लिया था चुपचाप से खिला दे बस जैसे ब थी में अलाद में बही तु आएंगी णिजी तुमहीं बोलो जाए साहिए कि कर लेत है तुम अंद्या लगा अपने अपनी अब यह गर्म में था तुम के नहीं बजार का मत क् वार मत करो उत्ता ही खाए मतलत तुमने भी जब घर्व में था बरवा बरवा के बुलाए